देहात और शहर। इस पाठ के लेखक है अभिषेक पांडेय। इनका जन्म 29 जनवरी उन्नीस सौ बानवे मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ। यह पाठ पत्र के रूप में है, जो देहात ने गाँव को और गाँव ने देहात को अपने सुख दुख बताते हुए लिखे हैं। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने शहर और देहात की वर्तमान स्थिति का वर्णन किया है। पाठ देखते हैं। दिनांक एक अगस्त 2017। प्रिय मित्र शहर, नमस्कार। कल तुमसे बात हुई, मेरे सुख दुख के संबंध में पूछा, धन्यवाद। बहुत सारी बातें मन में है, सब कुछ दूरध्वनि पर कर कहना मुश्किल है, सोचा पत्र ही लिखूं। अब मैं अपना दुखड़ा क्या रोऊं। चलिए इस बार कुछ अच्छी बातें भी तुमसे साझा करता हूँ। डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर हमारे गाँव में भी दिखाई पड़ने लगा है। मोबाइल के माध्यम से नीत नई न, नीत नवीन सूचनाएँ हम तक पहुँचने लगी है। स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम परियोजना घर घर तक पहुँच गई है। ग्रामजन भी शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, खेती के नवीन औजारों और आधुनिक खेती की पद्धतियों को थोड़ा थोड़ा जानने लगे हैं। घर घर में शौचालय जैसी सुविधा के प्रति लोग जागरूक हो रहे हैं। हालाँकि कुछ परेशानियाँ अब भी वहीं की वहीं है। पीने का पानी लाने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है। मेरे यहाँ विद्यालय तो है पर उनमें आवश्यक सुविधाएँ नहीं है। महाविद्यालय तो हमारे गाँव से बहुत दूर है। तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो लगता है कि तुम्हारे पास अत्याधुनिक और अच्छी सुविधाएँ हैं, विकसित तकनीक है। तुम्हारी दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति हो रही है। तुम कितने सुखी हो। यातायात के आधुनिक साधन, पक्की चौड़ी सड़कें, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल और 24 घंटे बिजली की सुविधा तुम्हारी शान में चार चाँद लगा देती हैं। कभी कभी मन बहुत उदास हो जाता है। एक ज़माना था जब मेरे यहाँ बहुत खुशहाली थी, चारों तरफ हरियाली थी, पर अब पहले जैसी रौनक नहीं रही। मैं असुविधा, बेरोजगारी, आपसी झगड़े, गुटबाजी, अशांति जैसी समस्याओं से घिरता जा रहा हूँ। यहाँ के कुछ अशिक्षित और अल्पशिक्षित लोग परिवार कल्याण के प्रति आज भी उदासीन हैं। जनसंख्या भी बढ़ रही है, उनके लिए यहाँ काम धंधा नहीं है। रोजगार की तलाश में लोग शहर जा रहे हैं। यहाँ काम के लिए मजदूर नहीं मिल रहे हैं। शहरी चमक दमक और आधुनिक सुविधाओं की ओर आकर्षित होकर लोग मुझे अकेला छोड़कर तुम्हारी ओर दौड़ रहे हैं। यहाँ स्वास्थ्य सुविधाएँ भी नहीं हैं। बीमारियाँ हैं पर पर्याप्त मात्रा में सुसज्ज और अच्छे अस्पताल नहीं हैं। लोगों को ठीक समय पर दवा नहीं मिल पाती है। मेरा परिवार टूट सा रहा है। बताइए मैं क्या करूँ? तुम्हारा मित्र देहात।
इस तरह गाँव में अपने यहाँ होने वाले सुधार, परेशानियाँ, समस्याएँ पत्र के माध्यम से शहर को साझा की है। देहात कहता है कि डिजिटल क्रांति के माध्यम से गाँव में लोगों को मोबाइल द्वारा विविध जानकारियाँ प्राप्त हो रही है। जैसे शिक्षा, रोजगार, खेती संबंधी जानकारी लोग आसानी से समझ रहे हैं। स्वच्छ ग्राम, स्वस्थ ग्राम, घर घर शौचालय जैसे कुछ योजनाएँ गाँव में पहुँच चुकी है। परंतु गाँव गाँव की आज भी कुछ परेशानियाँ हैं, समस्याएँ हैं। गाँव में पानी की किल्लत होती है। पानी लाने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है। गाँव में चौबीसों घंटे बिजली नहीं होती। इस तरह परेशानियाँ हैं। तो दूसरी तरफ शहर में सारी सुविधाएँ हैं, विकास के सारे साधन हैं, चमक दमक है। गाँव के लोग लोग इससे आकर्षित होकर शहर निकल पड़ते हैं। इसके कारण गाँव में खेती के काम के लिए मजदूर नहीं मिलते। साथ ही गाँव में स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी भी है। इसी प्रकार कई समस्याएँ समस्याएँ गाँव में आज भी है। देहात ने पत्र के माध्यम से शहर को इन सारी समस्याओं से अवगत कराया है और उपाय भी पूछा है। देखते हैं शहर पत्र के उत्तर में क्या लिखता है।